गौरव है देश का स्वाभिमान है बेटियाँ, माँ की झलक पिता की पहचान है बेटियाँ, उनके होते रहती हैं रहमत और बरकत जिस घर की आन बान शान है बेटियाँ।
यत्र नारिस्ते पूजनते रमनते तत्र देवता। जहाँ पर नारी की पूजा होती है वहाँ पर देवता निवास करते हैं। साथियों नमस्कार, मैं महेश आपको आज महिला समानता दिवस 26 अगस्त के अवसर पर आप सभी को बहुत बहुत बधाई और शुभकामना देता हूँ। साथियों, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि महिला समानता दिवस की बात संयुक्त राज्य अमेरिका में सर्वप्रथम 26 अगस्त 1971 को यह मनाया गया। वहां की एक महिला एडवोकेट थी जिनका नाम था बेला अब्जो। उन्होंने महिलाओं के लिए बहुत लंबी लड़ाई लड़ी और उनके संघर्ष के ही परिणाम स्वरूप महिलाओं को समानता का दर्जा दिया गया। और साथियों, संयुक्त राज्य अमेरिका में वोट डालने का अधिकार महिलाओं को दिया गया, जो कि उससे पहले उनको अधिकार प्राप्त नहीं था। तभी से पूरे देश में हर्ष उल्लास के साथ महिला समानता दिवस का आयोजन किया जाता है। साथियों, अगर हम भारत की बात करें तो आज भले ही हम आज़ाद भारत में रह रहे हैं, लेकिन मित्रों आज भी हमारी नारी की स्थिति अच्छी नहीं है। आज भी हम महिला को समान अवसर नहीं दे पा रहे हैं। लेकिन हम ये भी भूल गए हैं कि भारत वही देश है जहाँ पर महिलाओं को दुर्गा के रूप में, सरस्वती के रूप में, लक्ष्मी के रूप में पूजा जाता था। मित्रों, आज बहुत विडंबना की बात है कि हम उस नारी को, उस बेटी को, उस माँ को, उस बहन को समान अवसर नहीं दे पा रहे हैं। तो आज ये निश्चित रूप से चिंता करने का विषय है और उन माताओं को, उन बहनों को समान अवसर देने के लिए भी हम सभी की नैतिक जिम्मेवारी बनती है। मित्रों, आज हमारी बेटियाँ प्रत्येक क्षेत्र में बढ़ चढ़ के भाग ले रही हैं। वो दिन और थे जब महिला चार दीवारी में रहती थी और वो पर्दे के अंदर रहती थी, लेकिन आज हमारी बेटियाँ शिक्षा की अगर हम बात करें तो मुझे बहुत सारे नाम याद आ रहे हैं। अगर मैं उनके नाम लेने लगूं बेटियों के तो ये पूरा दिन कम पड़ जाएगा। साथियों, एक नाम मुझे याद आ रहा है, एक ऐसी बेटी जिसने 2014 में इतिहास रचा, वो थी आईएएस टॉपर इरा सिंघल। जी हाँ, इरा सिंघल एक ऐसी बेटी जो लगभग 60% दिव्यांग थी, विकलांग थी, उस बेटी ने इतिहास रचा और पूरे देश में टॉप किया और ये करके दिखाया कि इम्पॉसिबल कुछ नहीं है और बेटियाँ प्रत्येक क्षेत्र में आगे बढ़ रही हैं। एक बेटी कल्पना चावला, जिसमें अंतरिक्ष में जाकर के भारत का नाम रोशन किया।
वो बेटी भी किसी से कम नहीं थी। इसके साथ साथ अगर मैं राजनीति की बात करूं तो बहुत से नाम हैं जिसमें प्रतिभा पाटिल जी हैं। आज निर्मला सीतारमन जी का नाम मुझे याद आ रहा है, जो देश के पहले रक्षा मंत्री भी रह चुकी हैं और आज वर्तमान में फिलहाल वो वित्त मंत्री का पदभार संभाल रही हैं, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात है साथियों। इसके साथ साथ और बहुत महिलाएं हैं, मदर टेरेसा हैं जिन्होंने नोबेल पुरस्कार जिनको शांति का दिया गया। कहने का तात्पर्य यह है कि हमारी बेटियों ने प्रत्येक क्षेत्र में हमारा नाम रोशन किया है। तो साथियों आए और हम सभी मिलकर के एक सामूहिक प्रयास करें कि महिलाओं को हम उनको समानता का दर्जा दें, समान अवसर दें, तभी ये आज का महिला समानता दिवस का सही उद्देश्य हम पूरा कर सकते हैं। इन्हीं शुभकामनाओं और आपसे अपेक्षा के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और एक बार पुनः आप सभी को महिला समानता दिवस की हार्दिक बधाई एवं शुभकामना। जय।
गुनाह करते रहे वो बेटों के शौक में, गुनाह करते रहे वो बेटों के शौक में, ना जाने कितने मेडल मार दिए जीते जी कोख में, ना जाने कितने मेडल मार दिए जीते जी कोख में।